मुझे नहीं आता प्यार का इसार करना मुझे नहीं आता प्यार का इसार करना काश तुम आखों की बाशा समझ लेती मैं कुछ कहना चाहता था लेकिन कहने पाया दिल में जो बात थी वो जुबाह पे आती थी लेकिन लबजों में बात कही थी कि शुबम लड़की का हाथ हमेशा इस तरह से हाथ में पकड़ते और मैं पगला मनी मन में मुस्कुरा कर कहे गया कि मैं तुम्हारा यहाथ जिन्दगी वर पकड़के रखना चाहता ह। क्या वो प्यार था? उस दिन से पढ़ाई के लिए कॉलेज जाना फिजूल सा लगता था और जिस दिन तुम नहीं आती थी तो पूरा कॉलेज ही बंजरान सा लगता था तबसे तुम मेरे जिन्दगी का हिस्सा बन गई हम साथ में मुस्कुराते थे बस फर्क इतना हो दा था तुम खुशी से मुस्कुराते थी और मैं तुम्हें देखके मुस्कुराता था क्या वो प्यार था? इन आखों को तेरी आदत सी हो गई थी, इन ओठों को तुम्हारी इपादत सी हो गई थी, एक लाइन में तुम्हारी तारीफ क्या को रुपानी तुम्हें देखे तो प्यासा बंजे और आख तुम्हें देखे तो उसे खुद से ही जलना या वो प्यार था तुम्हारे पोन पे रिचाज मैं करता था और घंटों तक तुम किसी और से बाते करते थी तुम प्यार से किसी और का हाथ पकड़ती थी और यहां गुद गुद ही मेरे हाथों में होती थी तुम किसी और को गले लगाती थी और यहां धड़कने मेरी तेज हो जाती थी झाल कीजाने यह दो हुए इस तेरा मुझे से कहा था कि उसे प्यार की दीवारों और वह कुछ मैने बाद वह किसी अखेसा है अपने महत्पत का मेल सजा रही थी रर दो साला मुझे लगता ता कि जिनदगी का एक हमारी बारे या तो साला मुझा तो आज से हम भी बदलेंगे हम भी बदलेंगे हमारा अंदाज जिन्दगी राप्ता सबसे होगा लेकिन वास्ता किसी सन्व इस तरह ये गजल सुना के में मैं फिल में खड़ा था और लोग अपने अपने चाने वाले में खो गए थे क्योंकि एक तरफ आई सही मगर हां वो प्यार था तो बिसिकली ये दिल की बात थी जो दिल ने बोई लेकिन दिमाग ने बस एक ही बात बोला कि भाई तो फ्रेंड्स उनों कि हैं थैंक्यू थैंक्यू सो मच्छ